हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है सब लोग बेहतर और उम्दा होंगे। एंड आज मैं फिर से फिर उसी लोकेशन पर आके खड़ा हो गया हूँ जिसके मैंने वीडियो पहले भी पोस्ट किए थे एंड, एंड जिसका लास्ट वीडियो मैंने पंद्रह अगस्त को पोस्ट किया था। चौदह अगस्त दो हज़ार बाईस को मैं यहाँ पर आया था, मैंने यहाँ का वीडियो ब्लॉग शूट करा था। एंड आज आफ्टर फोर मंथ, चार महीने बाद, दिसंबर का मंथ चल रहा है, आ, मैं फिर से आया हूँ। एंड मैं आप लोगों को ये दिखाने आया हूँ कि जो प्रोजेक्ट है उसका काम कितना प्रोग्रेस में पहुँचा है इस चार मंथ के वक्त के दौरान। तो आइए हम इस ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको लाइन से सीरीज से पूरा जो प्रोजेक्ट है उसका दौरा कराते जाऊंगा। एंड इस फोर मंथ के अंदर इसके अंदर क्या तब्दीली आई है वो सभी आप सब लोग देख सकते हैं। एंड बाकी आ, मैंने जिस हिसाब से मैं जिस फोर मंथ पहले आया था उस वक्त और अब वक्त के हिसाब से काफ़ी कुछ प्रोग्रेस हुआ है एंड काफ़ी कुछ अपडेशंस हैं। एंड जैसा कि देख सकते हैं आप, आ, ये जिस रोड पे अभी मैं खड़ा हुआ हूँ इसके अपोजिट साइड में जो कटई नाका से लोग आएंगे सफ़र करते हुए
उस साइड उन्हें एग्जिट पॉइंट मिलेगा।
एंड वहाँ का जो काम था उस वक्त इतना मुकम्मल नहीं हुआ था जिस वक्त अभी आ, दिख रहा है, because काफ़ी कुछ कंस्ट्रक्ट हो चुका है पहले के मुकाबले। एंड अभी भी मेरे बैक साइड में आप देख सकते हैं ये सारी सीरीज़ भी काफ़ी डेवलप की गई है। एंड आप ये देखेंगे कि ये जो सारी चीज़ें हैं, अभी जो साइड से कॉर्नर्स लगाए गए, स्ट्रिप्स कॉर्नर्स, वो सब नहीं बने थे उस वक्त पर, अभी ये सारी चीज़ें भी बन चुकी हैं। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो काम काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रहा है एंड बहुत तेज़ी से डेवलप किया जा रहा है। तो उम्मीद है कि जल्द से जल्द ये प्रोजेक्ट पूरा किया जाएगा। एंड आइए चलते हैं, हम टूर करते हैं फिर से एंड देखते हैं कि कितना कंस्ट्रक्शन कहाँ कहाँ पर और ज़्यादा मुकम्मली तौर पर बना है एंड कितना भी बाकी है। तो वीडियो को स्किप ना करिएगा, वीडियो को स्टार्टिंग टू एंड तक पूरा ज़रूर देखिए।
तो आज है thirty first December, thirty first December को ये वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री कल से स्टार्ट हो जाएगा। तो देखते हैं दो हज़ार बाईस के दिसंबर लास्ट एंडिंग तक कितना काम कंप्लीट हुआ है। एंड यहाँ से जो आपका प्रोजेक्ट है उसका एंट्री पॉइंट स्टार्ट होता है। मैं हूँ अभी मौजूद मुलुंड ऐरोवली ब्रिज पर एंड ये आप सामने देख सकते हैं प्रोजेक्ट का सारा ही इंफॉर्मेशन डिटेल्स मेंशन है यहाँ पर। एंड ये जो पॉइंट है यहीं से आपको एंट्री पॉइंट मिलता है। आप ये जो देख रहे हैं डिवाइडर्स लगे हुए हैं, इसके अंदर साइड में कंस्ट्रक्शन चल रहा है, कंस्ट्रक्शन का पार्ट यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। एंड जो लोग भी Airoli Katai Naka के लिए सफ़र स्टार्ट करेंगे इस ब्रिज से, तो उन लोग को यहाँ से एंट्री मिल जाएगी। आप देख सकते हैं कि ये जो रोड का काम है, मतलब जो ब्रिज से कनेक्ट करती है, उसका काम में काफ़ी तब्दीली आई है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं आया था तब इतना काम नहीं कंप्लीट हुआ था।
लास्ट वाले आप वीडियो को अगर देखेंगे और अभी के वीडियो को देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ चेंजेस नज़र आएगा। एंड देखेंगे कि बॉर्डर जो साइड्स के बॉर्डर हैं वो भी लग गए हैं लगभग। एंड uh, काफ़ी कुछ चेंजेस नज़र आ रहा है। एंड ये जो दायरा मैं आपको दिखा रहा हूँ ये चरण टू फेज़ टू का है, जो टू पॉइंट टू किलोमीटर का दायरा है। एरोवली ब्रिज के पूर्व छोर से एक Elevated Road जो जा रहा है, आप सामने देख रहे हैं, ये Elevated Road जाके डायरेक्ट आपको आपका जो Katai Naka है वहाँ तक के लिए सफ़र को एंड करेगा। एंड हम आगे तक देखते हैं तो प्रोसेस काफ़ी कुछ चेंजेस है, आ, मतलब काफ़ी कुछ प्रोग्रेस हुआ है। एंड आप ये देखेंगे कि आपका ये जो पॉइंट है ये एंट्री पॉइंट है। एंड यहाँ थोड़ा सा जो साइड्स के बॉर्डर्स है उसका काम बाकी है अभी। बाकी आ, जो एग्जिट पॉइंट है मैं आपको उसकी तरफ भी लेके चलता हूँ कि जो लोग Katai Naka से यहाँ तक के लिए एरोवली तक के लिए अपने सफ़र को स्टार्ट करेंगे तो उन्हें एग्जिट पॉइंट कहाँ पर मिलेगा एंड वहाँ का जो वर्क प्रोसेस है उस पर थोड़ी नज़र डाली जाए। आप ये जो देख रहे हैं ये जो पिलर है, पिलर के ऊपर कैप लगा चुका है एंड यहाँ पे गेडर्स ऊपर आएंगे एंड यही जो रोड है इसको क्रॉस करके उस साइड में आपको एग्जिट पॉइंट मिलेगा। मैं आपको उस एग्जिट पॉइंट की तरफ लेके चलता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये आपका एग्जिट पॉइंट का काम चल रहा है। यहाँ पे पिलर्स है, ऊपर कैप रखना बाकी है, लास्ट वाले में इधर कैप रखा जा चुका है। तो आपका जो एग्जिट पॉइंट वाला जो एरिया है वहाँ पे काम काफ़ी मतलब गतिविधि में आया है, क्योंकि लास्ट टाइम पे इतना सब यहाँ पर कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ था। अभी देख सकते हैं आपकी काफ़ी कुछ कंस्ट्रक्ट कर दिया जा चुका है एंड जो आपके कुछ बीच बीच के दायरे बाकी है वहाँ पर काम चल रहा है। एंड इधर का जो लास्ट एग्जिट पॉइंट आपका, मैं आपको उस पॉइंट की तरफ लेके चलता हूँ एंड वहाँ से दिखाता हूँ कि कितना काम कंप्लीट हुआ है। तो ये है आपका एग्जिट पॉइंट का जो Katai Naka से एरोवली तक के लिए जो सफ़र एंड होता है, ख़त्म होता है, वो वाला पार्ट। एंड यहाँ पर एक तरफ ऐरोली मुलुंड ब्रिज स्टार्ट हो जाता है एंड इसी के दूसरे तरफ आपको एग्जिट मिलता है। तो लगभग काम कंप्लीट हो चुका है ऑलमोस्ट, काफ़ी कुछ चेंजेस आया है। सो आप जो देख रहे हैं ये पिलर, वहाँ से एग्जिट के लिए एक Elevated Road आएगा जो डायरेक्ट आके इससे ज्वाइंट हो जाएगा, तो उन लोग को एग्जिट पॉइंट मिल जाएगा। एंड आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ के आपको दिखाता हूँ मैं आपका किस तरह से एग्जिट दिया जाएगा। ये जो आपका <clears throat> bridge जा रहा है अंडरग्राउंड, हम उसके ऊपर से एक और फ्लाईओवर Elevated Road निकाला जाएगा। ये आप देख रहे हैं जो पिलर्स, ये आपके एग्जिट पॉइंट के एलिवेटेड वाले रोड के जो जाके लेफ्ट साइड में वहाँ पे ज्वाइंट हो जाएगा और उन लोगों को इस ब्रिज पर एग्जिट मिल जाएगा। एंड इसी के सामने आप जो एलिवेटेड रोड देख रहे हैं, जो आपको सामने दिख रहा है, इसका काम पूरा कंप्लीट हो चुका है और आप देखेंगे कि आपका जो सिक्स लाइन वाला रोड है उससे कनेक्ट हो चुका है। और वहाँ का जो साइड वाला राइट साइड में जो अभी पार्ट खाली देख रहे हैं आप, ये सामने जो पिलर्स देख रहे हैं, यहाँ पे गेटर्स रखना बाकी है एंड यहाँ के कुछ पिलर्स बाकी हैं, तो वहाँ पे पिलर्स बन के गेटर्स एंड स्लैब्स रखे जाएंगे। एंड ये आपका एग्जिट वाला एलिवेटेड रोड यहाँ से वहाँ तक के लिए कनेक्ट हो जाएगा। तो एग्जिट पॉइंट वाला इस फेज़ का, फेज़ टू का थोड़ा सा काम अभी बाकी है, जो आने वाले कुछ मंथों में बहुत जल्द कंप्लीट हमें देखने को मिलेगा। एंड इस दायरे से देखा जाए तो फेज़ टू का जो एलिवेटेड वाला सिक्स लेन का जो आपका हाईवे का रोड है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है यहाँ तक का। आप देख सकते हैं कि एक साइड जाने वाला वे, एक साइड आने वाला वे, एंड काफ़ी कुछ यहाँ पे काम कंप्लीट होते हुए नज़र आ रहा है। आगे जाके देखते हैं कि ये कहाँ तक इसी प्रोग्रेस में आगे गया है। ये आपका फेज़ टू का ही दायरा है। देखा जाए तो ये काफ़ी कुछ कंप्लीट हुआ है। बीच बीच में जो कुछ जगहें छोड़ दी गई थी जहाँ पे मतलब गडर्स, स्लैब्स ये सब चीज़ें नहीं रखी गई थी, वो टेक्निकल इश्यूज़ थे, क्या थे आ, वो आ, जो इंजीनियर है वो बेहतर जानते होंगे, तो वहाँ पर भी काम स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बीच का एक दायरा है जो छूटा हुआ है जहाँ पे वर्क चल रहा है एंड कुछ ही वक्त बाद यहाँ पे भी कंप्लीट हो जाएगा पूरा रोड। आगे से फिर से आपका पूरा जॉइंट है। तो ये कुछ टेक्निकल इश्यूज़ भी हो सकते हैं, बट ये है कि फेज़ टू का जो दायरा है वो काफ़ी कंप्लीट हो चुका है एंड आगे तक और देखते हैं हम कहाँ तक क्या काम किस गति में पहुँचा है। एंड ये जो फेज़ टू है उसका मैंग्रोव वाला दायरा है, आप देख सकते हैं नाला है, नाले का क्रॉस करके पूरा मैंग्रोव वाला एरिया है। एंड यहाँ पर भी काम काफ़ी कुछ कंप्लीट हो चुका है एंड साइड्स के जो स्टेप्स हैं, जो बॉर्डर्स वाला काम है वो अभी बाकी है। आगे चलते हैं, आगे का देखते हैं कहाँ तक ये जो स्लैब है एंड गटर्स हैं असेंबल्ड कर किए जा चुके हैं। तो ये लास्ट आपका जो आ, मतलब जहाँ पे गटर्स एंड स्लैब रखे जा चुके हैं, ये लास्ट वाला पॉइंट है इस दायरे से। एंड यहाँ पर लॉन्चर असेंबल्ड कर दिया गया है एंड यहाँ पर भी ये जो गटर स्लैब है उसका वर्क चल रहा है, रखे जा रहे हैं। आगे जाके जो पिलर्स आपको खाली दिख रहे हैं वो सब भी कंप्लीट हो जाएंगे आने वाले कुछ ही मंथ में। यहाँ पर भी आपको जो आपका सिक्स लेन वाला जो रोड है वो कंप्लीट नज़र आएगा।
एंड अब आ चुके हैं हम सुनील चौकले मार्ग पर। एंड आप देख रहे हैं कि यहाँ पर वर्क नहीं नज़र आ रहा है because वहाँ पे जो लास्ट स्लैब एंड गटर्स देखे थे वो जब तक कंप्लीट होते हुए आएंगे, फिर यहाँ पर जो पिलर्स बनाए जा रहे हैं रोड को क्रॉस करके एंड यहाँ से फ्लाईओवर निकाला जाएगा। एंड अभी शायद इस काम को पेंडिंग इसलिए रखा गया है क्योंकि रोड ब्लॉक करना पड़ेगा, इससे ट्रैफिक का काफ़ी हुजूम लग जाता है। तो ये काम थोड़ा लास्ट में होगा जब तक वो गेटर्स कंप्लीट हो जाएंगे स्लैब के और आगे के पिलर्स कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए रोड क्रॉस करके आगे चलते हैं, देखते हैं। जैसे ही रोड को क्रॉस करते हैं हम देखेंगे कि नाले के दायरे में पिलर बनाने का काम चल रहा है। आगे जाके पिलर्स बने हुए हैं, लेकिन ये जो नाले का जो दायरा है जहाँ से फ्लाईओवर को ऊपर से निकाला जाएगा एंड यहाँ पर कनेक्टिविटी मिलेगी, यहाँ का काम अभी स्टार्ट है, चल रहा है। पिलर्स बने नहीं हैं, कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो पिलर्स बनने में भी थोड़ा वक्त लगेगा इस साइड के दायरे में। आगे बढ़ते हैं, आगे की वर्क प्रोग्रेस देखते हैं। एंड ये फेज़ टू का ही पूरा दायरा है। एंड ये नाले के ऊपर से जो पिलर्स बनाने का काम अब चल रहा है, स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि शायद ये मुश्किल काम है। अब मैं आपको साइड के उस साइड लेके जाता हूँ। एंड हम आ चुके हैं एरोवली जो बस डिपो वाला पार्ट है उधर का, ये फेज़ टू का ही दायरे में आता है, क्योंकि वहाँ से मैं कवर नहीं कर पा रहा था, वहाँ पे जाके रास्ता ब्लॉक था तो मैं इधर से आया हूँ। एंड अब मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ अंदर साइड चल के कि किस तरह का वर्क प्रोसेस है। अभी हम देख रहे हैं एरोवली बस डिपो के अंदर से आके इस प्रोजेक्ट को, वहाँ से ये पूरा प्रोजेक्ट आएगा कनेक्ट होता हुआ। एंड फिर यहाँ पर भी एक फ्लाईओवर बनाया जाएगा, जो रोड है रोड को क्रॉस करके उस साइड निकलेगा। तो ये जो नाले के ऊपर का जो काम है ये स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि ये थोड़ा मुश्किल काम है इसलिए इसमें वक्त लग रहा है, लेकिन काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। आप देख सकते हैं जो रोड है यहाँ से भी एक फ्लाईओवर निकाला जाएगा जो आगे जाके कनेक्ट हो जाएगा। तो वर्क काफ़ी तेज़ी से प्रोग्रेस पर है। एंड अब मैं आ चुका हूँ Thane-Belapur रोड पर। यहाँ पे आपका फेज़ टू का दायरा ख़त्म होता है, फेज़ वन का दायरा स्टार्ट होता है। एंड लास्ट टाइम जब मैं आया था तो इतना सब काम कंप्लीट नहीं हुआ था, यहाँ पर काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। फ्लाईओवर का काम स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि रोड के बीच में भी फ्लाईओवर के लिए जो ब्रिज है वो बनाया जा रहा है, पिलर्स डल चुके हैं। एंड यहीं से ऊपर से फ्लाईओवर निकाला जाएगा जो Thane-Belapur रोड उसके ऊपर को क्रॉस करते हुए आपके यहाँ सामने आप जो दिख रहे हैं वहाँ पे ज्वाइंट हो जाएगा। ये यहाँ से फ्लाईओवर स्टार्ट होगा आपका एंड ये थाने बेलापुर रोड को क्रॉस करेगा एंड यहाँ पर ज्वाइंट पॉइंट मिलेगा। एंड उसके आगे का सिक्स लेन का जो आपका रोड है वो कंप्लीट है, देखा जा सकता है। एंड यहीं पर आपको टू आर्म्स भी मिलते हैं। यहाँ पर आपको एक एंट्री पॉइंट और एक एग्जिट पॉइंट भी मिलता है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। थाने बेलापुर से जिन लोगों को ये सफ़र स्टार्ट करना है, एंट्री करनी है और एग्जिट करना है इसी सफ़र पर, तो यहाँ पर भी आपको दो पॉइंट्स मिलेंगे। उसका काम भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, तो आइए हम उसको देखते हैं। ये जो लेफ्ट साइड में आप देख रहे हैं रोड जा रहा है स्लोप में एंड ऊपर जाके इसी हाईवे से कनेक्ट हो जाता है। ये आपका एंट्री पॉइंट है। एंड आगे चलते हैं, वहाँ से आपको एक एग्जिट पॉइंट भी दिखाता हूँ कि जो लोग एग्जिट करेंगे बेलापुर पे उनका पॉइंट कहाँ पर होगा। तो ये आप जो देख रहे हैं ये सामने की तरफ ये एग्जिट पॉइंट रहेगा। यहाँ से ये एग्जिट करके आप बेलापुर थाने रोड से कनेक्ट हो सकते हैं। एंड ये था यहाँ तक का प्रोग्रेस। अब आगे चलते हैं, उस दायरे से पकड़ते हैं। एंड अब हम कवर कर रहे हैं सेंट्रल रोड से। एंड ये आप देख सकते हैं आपका सिक्स लेन वाला वे थाने बेलापुर रोड को क्रॉस करते हुए ये सेंट्रल रोड को क्रॉस कर चुका है। यहाँ पर ऑलरेडी फ्लाईओवर बन चुका है। एंड आगे जाके जो सुरंग का मियाद स्टार्ट हो जाती है, जो वन पॉइंट सेवन किलोमीटर की सुरंग है उसमें तब्दील हो जाता है। देखा जाए तो ये पूरा जो आपका फेज़ वन का दायरा है थ्री पॉइंट फाइव किलोमीटर का दायरा है, जिसमें वन पॉइंट सेवन किलोमीटर की सुरंग भी शामिल है। ये सामने आप सुरंग देख सकते हैं। तो सुरंग के अंदर का काम तो काफ़ी तेज़ी से ज़ोरों शोरों से चल रहा है, बट अंदर जाने की परमिशन नहीं है। तो मैं आपको ये जो दायरा है सुरंग में जहाँ से एंट्री मिलेगी आपको एंड वहाँ से आने वालों का जो एग्जिट पॉइंट रहेगा सुरंग का, वो आपको दूर से दिखा रहा हूँ। तो ये काम वैसे काफ़ी वक्त पहले ही कंप्लीट हो गया था, सुरंग के अंदर का काम अभी चल रहा है। एंड अब हम आ चुके हैं मुंब्रा बाईपास जंक्शन पर। एंड यहाँ का जो दायरा है वो मैं आपको कवर कर रहा हूँ। मैं आपको सुरंग का जो यहाँ से एग्जिट और एंट्री पॉइंट मिलता है उसको दिखाने की पूरी कोशिश करूँगा। एंड आप देख सकते हैं कि ये जो अपना फेज़ वन है मुंब्रा बाईपास के और थाने बेलापुर रोड और राष्ट्रीय जो राजमार्ग है एन एच फोर्टी एट के बीच की सड़क वाला पार्ट है, इसमें एन एच फोर्टी एट का पूरा दायरा थ्री पॉइंट फाइव किलोमीटर का है, जिसमें पारसिक हिल से गुजरने वाली वन पॉइंट सेवन किलोमीटर की सुरंग भी शामिल है। तो आइए यहाँ के साइड की प्रोसेस को भी देखते हैं कि कितना वर्क प्रोग्रेस पर है अभी एंड कितना तब्दीली आई है।
सो, जो लोग मुंब्रा बाईपास रोड से अपने सफ़र को स्टार्ट करना चाहेंगे उन लोग को ये एंट्री पॉइंट मिलेगा। टनल से यहाँ से वो अपने सफ़र को स्टार्ट करके Thane-Belapur रोड तक भी अपने सफ़र को तय कर सकते हैं, आगे भी जा सकते हैं ऐरोली तक। एंड ये आपका एंट्री पॉइंट है। एंड टनल के अंदर मैं नहीं जाऊंगा, यहीं तक आपको दिखाऊंगा क्योंकि काफ़ी अंधेरा है, इसलिए मैं अपनी गाड़ी को पलटा लेता हूँ और आगे चलता हूँ, आपको एग्जिट पॉइंट को दिखाने की कोशिश करता हूँ। एंड आप ये जो ऊपर देख रहे हैं पिलर्स बने हुए हैं जिनके ऊपर कैप रखा जा चुका है, ऊपर गडर्स एंड स्लैब आएंगे। तो ये जो काम है ये भी स्टार्ट है, पहले इतना ज़्यादा कंप्लीट नहीं हुआ था, यहाँ पे भी काफ़ी कुछ चेंजेस नज़र आ रहा है कि आगे के जो जो आप देख रहे हैं इधर पिलर्स थे इनके ऊपर भी कैप्स आ गए हैं एंड अब स्लैब और गटर्स का काम बाकी है। एंड आने आगे वाले जो पिलर्स हैं उनके ऊपर कैप्स रखा जाना एंड गटर स्लैब्स का वहाँ पे भी बाकी है। तो काफ़ी कुछ चेंजेस है यहाँ पे भी एंड काम में तेज़ी है क्योंकि फोर्थ मंथ के अंदर काफ़ी कुछ तब्दीली आई है। आइए मैं आपको लेके चलता हूँ एग्जिट वाले पॉइंट की तरफ एंड वहाँ का भी दौरा कराता हूँ। जिस वे पे मैं अभी चल रहा हूँ ये आपका एग्जिट पॉइंट वाला वे है एंड सामने वाला जो पहाड़ है वहाँ पे आपका टनल से एग्जिट मिलता है। आगे जाने की परमिशन नहीं है तो मैं आपको टनल का वो पॉइंट एकदम दिखा नहीं पा रहा हूँ जहाँ से एग्जिट है। एंड ये आप रास्ते देख रहे हैं, यहाँ से आगे जाके दो रास्तों में तब्दील हो जाएगा, एक एग्जिट के लिए लेफ्ट साइड वाला जिनको मुंब्रा पर एग्जिट चाहिए और एक राइट साइड वाला आगे जाके एलिवेटेड रोड पर तब्दील हो जाता है जो डायरेक्ट आपको कटई नाका पर एग्जिट देता है। ये देखिए ये डाउन वाला रोड आ रहा है, ये डायरेक्ट आपको एग्जिट देगा मुंब्रा बाईपास रोड पर। एंड ये जो आप पिलर्स देख रहे हैं वो सो राइट साइड वाला रोड था वो डायरेक्ट आके एलिवेटेड रोड में तब्दील हो जाएगा। इससे आप अपने सफ़र को यहाँ के जो लास्ट पॉइंट है कटाई नाका तक के लिए तय कर पाएंगे। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, काफ़ी कुछ प्रोग्रेस पर है। एंड ये ऊपर पिलर्स का वर्क है, नीचे वाला जो रोड है यहाँ पर रोड्स बनना स्टार्ट हो चुका है। जो रोड से पहले की जो चीज़ें होती हैं वो सारे काम चल रहे हैं। एंड काफ़ी कुछ यहाँ पे भी चेंजेस नज़र आया है लास्ट फोर मंथ के अकॉर्डिंग, अभी काफ़ी कुछ यहाँ पर प्रोग्रेस हुआ है। यहाँ से आपको प्रॉपर एग्जिट मिलता है। ये आपका मुंब्रा बाईपास रोड आया, आप लेफ्ट टर्न लेके मुंब्रा के लिए अपने सफ़र को स्टार्ट कर सकते हैं। आइए आपको अब उस साइड वाले रोड की तरफ लेके जाता हूँ एंड वहाँ पर जो भी वर्क प्रोसेस है वो दिखाता हूँ। मैं रोड को क्रॉस करके इस साइड आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं जो पिलर का काम है कंप्लीट हो गया। लास्ट टाइम यहाँ पर पिलर बन रहा था तो राइट एंड लेफ्ट साइड दोनों साइड के पिलर्स कंप्लीट हो चुके हैं। ये आपका जो मुंब्रा बाईपास फ्लाईओवर जा रहा है, इसी को वहाँ से राइट साइड से एक फ्लाईओवर और क्रॉस करते हुए आके इधर ज्वाइंट हो जाएगा। एंड इस पिलर पर फिर यहाँ से फेज़ थ्री का काम स्टार्ट होगा। अभी फेज़ थ्री का काम स्टार्ट इसलिए नहीं हुआ है, आप सामने देख सकते हैं पिलर के आगे जो कंस्ट्रक्शन वाला एरिया है, ये I think शायद कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम्स आ रहा है। तो जब तक इन लोगों का सेटलमेंट नहीं होगा आगे का वे नहीं मिल पाएगा इस प्रोजेक्ट को। तो I think शायद फेज़ थ्री का काम इसी वजह से अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ। तो ये थी अब तक की जो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू ईयर से लास्ट दिसंबर मंथ की updates. And next year two thousand twenty three में जो भी तब्दीली आती है, वर्क प्रोग्रेस होगा, वो भी मैं आप लोग को दिखाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।